1989 में जया जी की पहली मूवी आई सरगम और दोस्तो ये मूवी सुपर हिट रही इसके बाद इनकी दूसरी मूवी आई लोक पर लोक और दोस्तो ये मूवी हिट रही 1980 में जया जी की मूवी आई टककर और दोस्तो ये मूवी एवरिज रही 1982 में इनकी मूवी आई कामचोर और दोस्तो ये मूवी सेमी हिट रही इसके बाद जया जी की मूवी आई दिले नादान और दोस्तो ये मूवी एवरिज रही 1983 में जया जी की मूवी आई कयामत और दोस्तो ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद इनकी मूवी आई मवाली और दोस्तो इन्हों ने ये मूवी हिट करा ली इसके बाद इनकी मूवी आई मैं आवा रहा हूँ और दोस्तो ये मूवी फ्लॉफ रही 1984 में जया जी की मूवी आई तौफा और दोस्तो ये मूवी सुपर हिट रही इसके बाद इनकी मूवी आई धरम और कानून और दोस्तो ये मूवी हिट रही वैसे ये मूवी काफी बढ़िया मूवी थी इसके बाद जया जी की मूवी आई मेरा फैसला और दोस्तो ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद इनकी मूवी आई सराबी और दोस्तो ये मूवी सुपर हिट रही इसके बाद जया जी की मूवी आई मकसद और दोस्तो ये मूवी हिट रही इसके बाद इनकी मूवी आई नया कदम और दोस्तो ये मूवी एवरेज रही इसके बाद जया जी की मूवी आई हैसियत और दोस्तो ये मूवी भी हिट रही इसके बाद जया जी की मूवी आई आवाज और दोस्तो ये मूवी एवरेज रही 1985 में इनकी मूवी आई पाताल वहरवी और दोस्तो ये मूवी हिट रही इसके बाद इनकी मूवी आई संजोग और दोस्तो ये मूवी हिट रही इसके बाद इनकी मूवी आई होसियार और दोस्तो ये मूवी भी हिट रही इसके बाद जया जी की मूवी आई जबरजस्त और दोस्तो ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद जया जी की मूवी आई हकीकत और दोस्तो ये मूवी फ्लॉफ हो गई इसके बाद इनकी मूवी आई सुर और सरगम और दोस्तो ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद जया जी की मूवी आई मेरा साथी और दोस्तो ये मूवी भी फ्लॉफ रही 1986 में जया जी की मूवी आई सिंगासन और दोस्तो ये मूवी हिट रही इसके बाद इनकी मूवी आई आखरी रास्ता और दोस्तो ये मूवी सुपर हिट रही वैसे ये मूवी इनकी one of the best मूवी थी इसके बाद जया जी की मूवी आई स्वर्ग से सुन्दर और दोस्तो ये मूवी भी सुपर हिट रही इसके बाद इनकी मूवी आई मुद्दत और दोस्तो ये मूवी हिट रही इसके बाद इनकी मूवी आई प्यार के दो पल और दोस्तो ये मूवी भी एवरिज रही इसके बाद जया जी की मूवी आई ऐसा प्यार कहां और दोस्तो ये मूवी हिट रही 1987 में जया जी की मूवी आई उलाद और दोस्तो ये मूवी हिट रही वैसे ये मूवी मुझे काफी बड़िया मूवी लगी थी इसके बाद इनकी मूवी आई मजाल और दोस्तो ये मूवी एवरिज रही इसके बाद जया जी की मूवी आई इंसाफ कौन करेगा और दोस्तो ये मूवी हिट रही इसके बाद इनकी मूवी आई सिंदूर और दोस्तो ये मूवी हिट रही 1988 में जया जी की मूवी आई मर्दो वाली बात और दोस्तो ये मूवी हिट रही इसके बाद इनकी मूवी आई गंगा तेरे देश में और दोस्तो ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद इनकी मूवी आई गंगा जमना स्वरसुती और दोस्तो ये मूवी फ्लॉफ रही दोस्तो ये मूवी कमाई की वज़े से फ्लॉफ हो गई थी इसके बाद जया जी की मूवी आई घर घर की कहानी और दोस्तो ये मूवी हिट रही 1989 में इनकी मूवी आई जादूगर और दोस्तो ये मूवी डिजास्टर रही इसके बाद इनकी मूवी आई मैं तेरा दुस्मन और दोस्तो ये मूवी एवरेज रही इसके बाद इनकी मूवी आई सोतन की बेटी और दोस्तो ये मूवी सेमी हिट रही इसके बाद जया जी की मूवी आई एलाने जंग और दोस्तो ये मूवी हिट रही इसके बाद इनकी मूवी आई कानून की आवाज और दोस्तो ये मूवी डिजाश्टर रही इसके बाद जया जी की मूवी आई पराया घर और दोस्तो ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद इनकी मूवी आई हम भी इनसान है और दोस्तो ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद इनकी मूवी आई घराना और दोस्तो ये मूवी फ्लॉफ रही वैसे ये मूवी भी काफी बढ़िया थी बट कमाई की वज़े से ये मूवी भी फ्लॉफ हो गई इसके बाद जया जी की मूवी आई मजबूर और दोस्तो ये मूवी हिट रही 1990 में जया जी की मूवी आई जख्मी जमीन और दोस्तो ये मूवी एवरेज रही इसके बाद इनकी मूवी आई आजका अरजुन और दोस्तो ये मूवी सुपर हिट रही इसके बाद इनकी मूवी आई नयाय अनयाय और दोस्तो ये मूवी एवरेज रही इसके बाद इनकी मूवी आई थानेदार और दोस्तो ये मूवी सुपर हिट रही 1991 में इनकी मूवी आई फरिष्टे और दोस्तो ये मूवी भी फ्लॉफ रही इसके बाद इनकी मूवी आई इंदरजीत और दोस्तो ये मूवी फ्लॉफ रही वैसे ये मूवी भी काफी बड़िया मूवी थी इसके बाद इनकी मूवी आई कानून की जंजीर और दोस्तो ये मूवी भी फ्लॉफ हो गई इसके बाद जया जी की मूवी आई सपनों का मंदिर और दोस्तो ये मूवी भी फ्लॉफ हो गई दोस्तो ये सारी मूवी आग काफी अच्छी मूवी हैं लेकिन कमाई की वज़े से कहीं न कहीं ये सारी फिल्में फ्लॉफ हो गई थी इसके बाद इनकी मूवी आई मा और दोस्तो ये मूवी हिट रही 1992 में जया जी की मूवी आई सोने की लंका और दोस्तो ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद इनकी मूवी आई त्यागी और दोस्तो ये मूवी भी फ्लॉफ रही 1993 में इनकी मूवी आई धर्ती पुत्र और दोस्तो ये मूवी एवरेज रही इसके बाद इनकी मूवी आई इंसानियत के देउता और दोस्तो ये मूवी हिट रही इसके बाद इनकी मूवी आई खेल नायका और दोस्तो ये मूवी सेमी हिट रही इसके बाद इनकी मूवी आई कुंदन और दोस्तो ये मूवी एवरेज रही इसके बाद जया जी की मूवी आई वीरता और दोस्तो ये मूवी डिजास्टर रही 1994 में जया जी की मूवी आई चौराहा और दोस्तो ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद इनकी मूवी आई इंसानियत और दोस्तो ये मूवी फ्लॉफ रही 1995 में जया जी की मूवी आई मैदाने जंग और दोस्तो ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद इनकी मूवी आई पापी देउता और दोस्तो ये मूवी डिजाश्टर रही इसके बाद इनकी मूवी आई वीर और दोस्तो ये मूवी फ्लॉफ रही 1997 में जया जी की मूवी आई जीवन युद और दोस्तो ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद इनकी मूवी आई लोकुस और दोस्तो ये मूवी डिजाश्टर रही 1998 में जया जी की मूवी आई सेर खान और दोस्तो ये मूवी भी डिजास्टर रही इसके बाद इनकी मूवी आई जुल्मो सितम और दोस्तो ये मूवी भी फ्लॉफ रही 1999 में इनकी मूवी आई कोहराम और दोस्तो ये मूवी फ्लॉफ रही इसके बाद जया जी की मूवी आई लोव पुरुस और दोस्तो ये मूवी भी डिजास्टर रही इसके बाद इनकी मूवी आई नयाएदाता और दोस्तो ये मूवी भी डिजास्टर रही 2000 में जया जी की मूवी आई भारत भाग्य विधाता और दोस्तो ये मूवी भी डिजाश्टर रही 2004 में इनकी मूवी आई खाखी और दोस्तो ये मूवी भी डिजाश्टर रही 2006 में जया जी की मूवी आई तथास्तू और दोस्तो ये मूवी भी डिजाश्टर रही 2007 में इनकी मूवी आई देहा और दोस्तों ये मूवी भी डिजाश्टर रही 2013 में इनकी मूवी आई रज्जो और दोस्तों ये मूवी भी डिजाश्टर रही तो मेरे दोस्तों ये था जया जी का फिल्मी सफर आपने इनकी कौन सी फिल्में देखी हैं जल्दी से कमेंट बॉक्स ने बताईए और दोस्तों आपको अगली वीडियो किसके उपर चाहिए ये भी कमेंट बॉक्स ने बताईए तब तक के लिए नमस्कार जैहिंद